Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. ये दूसरा दिन है, डे टू, और इसमें आपको कहा गया था झारखंड के उद्योग एवं खनिज को पढ़ना है। झारखंड के उद्योग एवं खनिज, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन हमेशा इससे रहता है। ओके, ये पूरा का पूरा शेड्यूल तैयार किया गया है ताकि आप आसानी से, आपको जो एक प्लेटफॉर्म मिल जाए पूरा का पूरा jharkhand gs पढ़ने का, रिवाइज करने का, और प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन यहाँ करवाया जा रहा है। ठीक है, तो जो पेड क्लासेस से कनेक्टेड है, आप जिस किसी टीचर से पढ़ते हैं, जिस किन्हीं टीचर से पढ़ते हैं, आप उनके नोट्स को रिवाइज़ कीजिए, लेक्चर्स को हो सके तो दोबारा देखिए, बुक से पढ़ाई कर रहे हैं तो बुक को देखिए, टॉपिक आपको बता दिया जाता है। यहाँ पर जो पेड क्लासेस से कनेक्टेड हैं तो उनको बताया गया था कि ये जो टॉपिक है ये आप कहाँ से कवर करेंगे, तो jharkhand gs का जो पेड क्लास है, jharkhand gs paid class, तो इसमें झारखंड इकोनॉमिक्स में ये पढ़ाया गया है, झारखंड इकोनॉमिक्स। अब इसमें कौन-कौन सा Lecture, Lecture नंबर एक से स्टार्ट करना है आपको, Lecture नंबर एक से स्टार्ट करना है और पहुंचना है कहाँ तक, ग्यारह तक। ओके, इसमें क्या है, पूरा जो है metallic minerals, non metallic minerals, atomic minerals, उसके बाद industry, industry cluster, industrial area, कोयला, ओके, ये सब कुछ इतना में कंप्लीट हो जाता है। काफ़ी अच्छे से पढ़ाया गया है। और इकोनॉमिक सर्वे का जो लेटेस्ट डेटा है दो हज़ार बाईस से तेईस, उसके अनुसार, एनुअल रिपोर्ट का जो लेटेस्ट डेटा उसके अनुसार पढ़ाया गया। ठीक है, उम्मीद है आपने टॉपिक को रिवाइज कर लिया होगा। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ये, ये जो है हम लोगों ने कल किया था, डे वन कंप्लीट हो गया है, आज दूसरा दिन है इक्कीस दिसंबर। ओके, कल जो है गर्म जल कुंड और जलप्रपात पढ़ेंगे, इससे क्वेश्चन रहेगा। ओके, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर वन है, देश में कोयला के भंडार का कितना प्रतिशत झारखंड में स्थित है? तो देश में जितना कोयला है उसका, उसका 27.3% झारखंड में है। और इसके अनुसार इसका जो रैंक है कोयले के मामले में, झारखंड का जो रैंक है, अगर भंडारण की बात की जाए तो कितना स्थान आता है, पहला स्थान आता है। ठीक, यहीं पर एक चीज़ आप गौर कीजिएगा, जब इकोनॉमिक सर्वे दो हज़ार बाईस से तेईस का जो डेटा है उसको अगर आप देखेंगे तो उसमें 27.3% ये तो मेंशन किया गया है, साथ ही साथ एक जगह ये भी लिखा हुआ है कि 29% कोयला रिजर्व है। मतलब ये दोनों डेटा है, 27 भी है, 29 भी है, तो इसका ध्यान रखिएगा। अगर ऑप्शन में आ जाता है तो पहला प्रेफरेंस देना आपको इसमें। ओके, हो सकता है ये गलती से लिख दिया होगा, जो भी हो ये भी अवेलेबल है। ये हो गया कोयला के मामले में। ओके, कितना है, 27.3%, ऑप्शन सी। अच्छा, इसमें आपको ये भी ध्यान रखना है कि आयरन ओर जो है, ये कितना परसेंट है? 26 परसेंट। कॉपर जो है, कॉपर और ये कितना है? ये 18.5 परसेंट। ओके, और इस मामले में ये नंबर दो पे आता है, ये नंबर तीन पे आता है। नंबर सेवन पे कौन आता है? बॉक्साइट आता है। ये चार मिनरल्स का रैंकिंग आप याद रखेंगे। Option C twenty seven point three percent. Next, देश के खनिज और उनके भंडारण या भंडार के अनुसार झारखंड के स्थान का कौन सा विकल्प गलत है? तो हम लोगों ने देखा कि नंबर एक पे कोयला आता है 27.3 परसेंट रिजर्व के साथ। नंबर दो पे क्या आता है? आयरन ओर। नंबर तीन पे क्या आता है? कॉपर ओर। और नंबर सेवन पे क्या आता है? बॉक्साइट। ओके, तो यहाँ पर हम देखते हैं, हम लोग देखते हैं कोयला एक ठीक है, आयरन का दूसरा ये भी ठीक है, बॉक्साइट का तीन नहीं होगा, बॉक्साइट का कितना होगा? सात होगा। तो ये विकल्प जो है इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित खनिजों में झारखंड में किस खनिज का भंडार सर्वाधिक है? झारखंड की बात हो रही है, यहाँ पर जो है कंट्री से मतलब देश के अन्य राज्यों से कंपेयर नहीं करना है। ओके, तो लास्ट जो सर्वे हुआ है रिजर्व के लिए वो 2015 में हुआ था। पहला हुआ झारखंड में 2000। ओके, मैं ये बता रहा था कि पहला जो हुआ है वो 2000 में सर्वे हुआ है, उसके बाद 2010 में, और लेटेस्ट जो है वो 2015 का सर्वे है रिजर्व के लिए। तो 2015 का जो सर्वे है उसके अनुसार क्या पता चलता है कि झारखंड में सबसे ज़्यादा भंडारण है कोयला का। सभी मिनरल्स में सबसे ज़्यादा कोयला है। कितना है ये? ये जो है लगभग 81,000 मिलियन टन है। ठीक है, 81,000 मिलियन टन है। ठीक है, उसके बाद दूसरा स्थान आता है आयरन ओर का। आयरन ओर कितना रिजर्व है झारखंड में? 5300 मिलियन टन्स। ओके, तीसरे स्थान पे, तीसरे स्थान पे कॉपर नहीं आता है, तीसरे स्थान पे लाइमस्टोन है। लाइमस्टोन ये कितना है? ये 720 मिलियन टन है। चौथे स्थान पे आता है कॉपर और ये कितना है? ये है 300 मिलियन टन्स। ओके, फिर पांचवा में आता है बॉक्साइट। बॉक्साइट कितना है? 230 मिलियन टन्स। ओके, सिक्स्थ में क्या आता है? सिक्स्थ में आता है फायर क्ले, ये कितना है? 66 मिलियन टन्स। उसके बाद सातवां पे आता है ग्रेफाइट, ये कितना है? 17 मिलियन टन्स। उसके बाद काइनाइट है, ठीक है, फिर सिलिमनाइट है। तो काइनाइट जो है ये 7.6 मिलियन टन्स और सिलिमनाइट जो है ये 83,000 टन्स, ना कि मिलियन टन्स, 83,000 टन्स है। ओके, और दसवें स्थान पे आता है माइका।
ये जो अबरक है माइका, ये 1660 टन है। ओके, तो ये जो डेटा है ये इकोनॉमिक सर्वे का है, मतलब 2015 का सर्वे मेंशन किया गया था इकोनॉमिक सर्वे में, वही मैंने आपको बताया। तो सबसे ज़्यादा क्या है? सबसे ज़्यादा है कोयला। नेक्स्ट, जेएसएमडीसी के द्वारा बहरागोड़ा में किस खनिज के लिए परियोजना शुरू की गई है? जेएसएमडीसी जो है ये क्या होता है? Jharkhand state mineral development corporation limited, Jharkhand खनिज विकास निगम लिमिटेड। ओके, इसके द्वारा क्या है कि खनिज को डेवलप करने के लिए अलग अलग क्षेत्रों में परियोजनाएं, प्रोजेक्ट चली चलाई जाती हैं। ओके, तो बहरागोड़ा की बात हो रही है। ये बहरागोड़ा कहाँ है? ये है पूर्वी सिंहभूम में, पूर्वी सिंहभूम में। और यहाँ पर जेएसएमडीसी के द्वारा कायनाइट की परियोजना चलाई जाती है। ओके, कायनाइट की। अच्छा, कायनाइट की बात की जाए तो देश भर में मिनरल्स का जो प्रोडक्शन हुआ था, ओके, तो 2021 से 22 का जो डेटा है उसके अनुसार इंडिया में जितना कायनाइट प्रोड्यूस हुआ था उसका 31% झारखंड में प्रोड्यूस हुआ था। ये क्या है? ये प्रोडक्शन है। ओके, ये प्रोडक्शन है। इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, जेएसएमडीसी के द्वारा विभिन्न खनिजों के लिए चलाई गई परियोजना के अनुसार कौन सा विकल्प सही है? कौन सा विकल्प सही है ये बताना है। ओके, अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं मिनरल्स का नाम और क्या-क्या है। कोयला, तो कोयला के लिए लातेहार में परियोजना चलाई जाती है, इसको बोलते हैं सिकनी कोयला परियोजना। ओके, ये हो गया। फिर चूना पत्थर, चूना पत्थर के लिए दो जगह है, दो परियोजना है। ओके, चूना पत्थर के लिए दो परियोजना है, एक है बेंती, बेंती बैंगड़ा या बंगड़ा चूना पत्थर परियोजना, दूसरा है सेमरा सलतुआ चूना पत्थर परियोजना। ओके, ये जो है बेंती बेगड़ा ये पतरातू में आता है। कहाँ आता है ये? पतरातू में। और पतरातू में तो है, मतलब रामगढ़ में है, लेकिन रांची और रामगढ़ दोनों को कवर करता है ये। सेमरा सलतुआ चूना पत्थर परियोजना जो है ये पलामू में है, मेदिनीनगर में, लेकिन पलामू और गढ़वा दोनों को कवर करता है। ओके, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? चतरा लिखा हुआ है, तो चतरा क्या है? गलत हो जाएगा। रांची, रामगढ़, पलामू, गढ़वा यही क्षेत्र में है। और एग्जैक्ट परियोजना कहाँ से स्टार्ट हुई है, कहाँ उसका हेडक्वार्टर है, तो ये हो गया रामगढ़ और ये हो गया पलामू। उसके बाद ग्रेफाइट के लिए देखते हैं। ग्रेफाइट के लिए पलामू में एक परियोजना चलाई जाती है, पलामू में, और इसको बोलते हैं विश्रामपुर ग्रेफाइट परियोजना।
विश्रामपुर ग्रेफाइट परियोजना, तो ये भी गलत है, गढ़वा में नहीं है। ओके, तो क्वेश्चन था कौन सा सही है, तो जो सही है वो है ऑप्शन ए कोयला। ओके, नेक्स्ट है, वर्ष 2022 से 23 में झारखंड में कोयला का कितना उत्पादन हुआ है? प्रोडक्शन की बात हो रही है। अच्छा, प्रोडक्शन जब आप पढ़ेंगे खुद से, एनुअल रिपोर्ट हो गया, इकोनॉमिक सर्वे हो गया, तो इसमें ध्यान दीजिएगा कि इकोनॉमिक सर्वे में, ये मैंने बताया था कंसेप्चुअल क्लास में, इकोनॉमिक सर्वे हमारे पास कौन सा है, 2022 से 23 का है। इसमें जो प्रोडक्शन का डेटा दिया गया है ये 2022 से 23 का अवेलेबल है डेटा। ओके, ये डेटा अवेलेबल है, लेकिन जब आप एनुअल रिपोर्ट पढ़ेंगे मिनरल्स के लिए तो उसमें जो डेटा यूज़ किया गया है वो 2021 से 22 का डेटा यूज़ किया गया है। ये क्या है, ये एनुअल रिपोर्ट है। ओके, तो कंफ्यूज नहीं करना है। ओके, कि आप इकोनॉमिक सर्वे में देख रहे हैं उसमें कुछ और परसेंटेज दिखा रहा है, एनुअल रिपोर्ट देख रहे हैं उसमें कुछ और परसेंटेज दिखा रहा है, तो रीज़न यही है। तो ध्यान दीजिएगा ये 2022 से 23 का है। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, 22 से 23, तो कोयला का कितना उत्पादन हुआ है, तो 2022 से 23 में टोटल 126 मिलियन टन जो है कोयला प्रोड्यूस हुआ है। ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा 120, 126 मिलियन टन। इसके बाद जो रैंक आता है वो रैंक आता है आयरन ओर का। ये कितना प्रोड्यूस हुआ है, 10.4 मिलियन टन। ओके, ये चीज़ है। Lecture में मैंने 104 बता दिया था, बाद में करेक्शन करवाया गया था पीडीएफ में। ये हो गया। फिर इसके बाद रैंक किसका आता है, इसके बाद रैंक आता है बॉक्साइट का। तो बॉक्साइट कितना है, 1.06 मिलियन टन। ये सभी 2022 से 23 का प्रोडक्शन है। ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट, 2021 से 22 में भारत के कुल खनिज उत्पादन में झारखंड का क्या स्थान है, इंडिया में बोला जा रहा है। ओके, तो जितना भी मिनरल प्रोड्यूस हुआ है उसमें से झारखंड का जो परसेंटेज है वो कितना निकल कर आता है, ये 4.36% है। और इसके हिसाब से रैंक कितना आ जाता है, इसके हिसाब से रैंक आता है 5। नंबर 1 पे उड़ीसा है 44.11% के साथ, उसके बाद छत्तीसगढ़ है, उसके बाद राजस्थान है, चौथे स्थान पे कर्नाटका है, पांचवा पे झारखंड हो गया, सिक्स्थ पे मध्य प्रदेश है, सातवां पे महाराष्ट्र है। ओके, ये चीज़ हो गया। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी पांचवा। ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ये भी आपको देखना है, जब हम लोग देखेंगे पिछले वर्ष के रिस्पेक्ट में जो चेंज हुआ है मिनरल के प्रोडक्शन में, तो उसमें झारखंड का रैंक दूसरा आता है। पहला स्थान पे उड़ीसा है और दूसरे स्थान पे क्या है, झारखंड है। तो ये कौन सा रैंक है, ये चेंज है, नेट चेंज।
ओके, पिछले वर्ष के रिस्पेक्ट में कितना परसेंटेज इंक्रीमेंट हुआ है उसके हिसाब से झारखंड का रैंक कितना है, दूसरा है। Ninety point one, ninety point one eight percent जो है इतना इंक्रीमेंट हुआ है। इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट, 2021 से 22 में भारत के कुल खनिज उत्पादन में झारखंड का कितना प्रतिशत है? वही है, पांचवा रैंक है, 4.36% हो जाएगा। नेक्स्ट, 2021 से 22 में भारत के कुल लौह अयस्क उत्पादन में झारखंड का कितना प्रतिशत है? लौह अयस्क की बात हो रही है, आयरन ओर की बात हो रही है। रिजर्व में हम लोगों ने देखा कि इसका स्थान कितना है, इसका स्थान है दूसरा, ओके, 26% के साथ। अब यहाँ बात हो रही है उत्पादन की, प्रोडक्शन की दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस से 22 का, तो ये जो है टोटल इसका है 9.74% 2021 से 22 का डेटा है। ओके, ये चीज़ हो गया। और अगर देखा जाए कि इंडिया में मिनरल का प्रोडक्शन जो हुआ है लौह अयस्क का, तो उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड, कर्नाटका और मध्य प्रदेश, इन सबको अगर आप मिला देंगे तो 98% लौह अयस्क यहीं से प्रोड्यूस हो जाता है। ओके, ये चीज़ हो गया। रैंक कितना है? रिजर्व में दूसरा था, लेकिन प्रोडक्शन में कितना रैंक आया? चौथा स्थान आया। ओके, पहला स्थान किसका है? उड़ीसा का है। इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट, 2021 से 22 में भारत के कुल बॉक्साइट उत्पादन में झारखंड का क्या प्रतिशत है? तो बॉक्साइट में 2021 से 22 इसमें कितना स्थान, कौन सा स्थान आता है? नंबर एक पे है उड़ीसा, नंबर दो पे है गुजरात, नंबर तीन पे है झारखंड। कितना परसेंटेज? 8.4 परसेंटेज। ओके, लेकिन यही चीज हम लोगों ने देखा था कि रिजर्व के मामले में सातवां स्थान था, प्रोडक्शन में ये तीसरा स्थान है। ओके, रिजर्व में, रिजर्व में सातवां स्थान था। कितना है ये? 8.04%, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, 2021 से 22 में भारत के कुल सोना उत्पादन में झारखंड का क्या स्थान है? अगर आप रैंक देखेंगे तो अच्छा लगेगा देखने में। ओके, नंबर एक पे कर्नाटक है, नंबर दो पे झारखंड है, लेकिन जब परसेंटेज की बात की जाए तो 99% से भी ज़्यादा गोल्ड जो है वो कर्नाटक में प्रोड्यूस होता है, लगभग 99.07407%। ओके, झारखंड में कितना है? बाकी का जो बच गया, बच गया 0.93%। यही दो स्टेट हैं जहां पर सोना का उत्पादन होता है। ओके, तो स्थान ठीक है, दूसरा रैंक है, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट, 2021 से 22 में भारत के कुल खनिज उत्पादन एवं झारखंड के प्रतिशत का कौन सा विकल्प गलत है? उत्पादन की बात हो रही है, ईयर कौन सा है? 2021 से 22 है। ओके, तो यहाँ पर क्या है, कायनाइट, अभी जस्ट कुछ देर पहले बताया गया था कि कायनाइट 31% है, ये ठीक है। लौह अयस्क की बात की जाए तो ये 10% है, कितना है ये 10%, 9.73 आया था ना, ये 10% है। उसके बाद बॉक्साइट है, बॉक्साइट 8% है, ये भी सही है। गोल्ड जो है ये कितना है, ये 0.93% है, कितना है 0.93%, जो कि अप्रोक्स करके 1% लिखा जाता है, तो 2% नहीं है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। ओके, उसके बाद है लौह अयस्क। लौह अयस्क का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? तो झारखंड का जो नीचे वाला पार्ट है, कोल्हान वाला क्षेत्र, सबसे ज़्यादा यहीं पर इसका प्रोडक्शन होता है, ये वाला एरिया में। ओके, अब इसमें भी देखा जाए सबसे ज़्यादा कहाँ, तो हो जाएगा पश्चिम सिंहभूम। ओके, पश्चिम सिंहभूम ये इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है लौह अयस्क का, हेमेटाइट अयस्क का। ओके, हेमेटाइट अयस्क का ये हो गया। और पश्चिम सिंहभूम में लगभग आठ अट्ठाईस माइंस हैं इसको लेकर। ऑप्शन बी। नेक्स्ट, लौह अयस्क का सबसे बड़ा खान कौन सा है? पहले नोवामुंडी हुआ करता था जो कि पश्चिम सिंहभूम में ही है, लेकिन अब पश्चिम सिंहभूम का जो मनोहरपुर है, मनोहरपुर में चिड़िया पहाड़ नाम का माइंस है, इसको मनोहरपुर माइंस भी बोलते हैं। ओके, अब सबसे बड़ा जो खान है वो यही है, ऑप्शन बी, चिड़िया पहाड़। ओके, और यहाँ पर ऑप्शन डी में आप देख रहे हैं ये पंसीरा बुरु। तो झारखंड में आयरन ओर के लिए खोजा गया पहला माइंस यही है, पंसीरा बुरु। ओके, बाकी सभी जगह तो खैर लौह अयस्क मिलता ही है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है क्रोमाइट खनिज अयस्क का उत्पादन किस राज्य में सबसे ज्यादा होता है? क्रोमाइट की बात हो रही है तो जहां पर लौह अयस्क मिलता है वहीं क्रोमाइट मिलता है, वहीं मैग्नीज मिलेगा। ओके, और यहाँ पर उड़ीसा जो है हमेशा 95% से भी ज़्यादा क्रोमाइट का प्रोडक्शन उड़ीसा में होता है। बाकी जितना बचता है वो झारखंड, बाकी जितना बचता है वो झारखंड में होता है। तो सबसे ज़्यादा उड़ीसा में प्रोडक्शन होता है क्रोमाइट का। ओके, ये हो गया। नेक्स्ट है 2021 से 22 में देश के क्रोमाइट खनिज का कितना उत्पादन झारखंड में हुआ है? अब यहाँ पर 2021 से 22 के लिए बोला जा रहा है, तो पूरा का पूरा मतलब 100% जो है ये कहाँ प्रोड्यूस हुआ है? उड़ीसा में। मतलब किसी और का रैंक नहीं आएगा, कोई परसेंटेज शेयर नहीं आएगा। तो झारखंड में कितना मिनरल प्रोड्यूस हुआ था क्रोमाइट 2021 से 22 में? जीरो, इनमें से कोई नहीं। ओके, नेक्स्ट है इनमें से किस क्षेत्र में क्रोमाइट पाया जाता है? तो क्रोमाइट तो ये सबसे ज़्यादा वहीं मिलेगा जहां लौह अयस्क मिलता है। लौह अयस्क कहाँ सबसे ज़्यादा मिलता है? पश्चिम सिंहभूम में, तो यहीं ज़्यादा मिलेगा। ओके, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी क्षेत्र में ये नहीं मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। ये पूर्वी सिंहभूम में भी मिलता है। पूर्वी सिंहभूम का चीताबुरु जो है फेमस है। ओके, सरायकेला खरसावां का एक है कीताबुरु, ये भी फेमस है क्रोमाइट के लिए, मिलता है, बिल्कुल मिलता है। लेकिन सबसे ज़्यादा, अच्छा ये नहीं बोला गया सबसे ज़्यादा, यहाँ बोला गया सिंपली कि किन क्षेत्रों में पाया जाता है, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगर होता सर्वाधिक कहाँ पाया जाता है तो पश्चिम सिंहभूम इसका आंसर हो जाता है, इसका answer option D. Next, manganese का सर्वाधिक उत्पादन किस क्षेत्र में होता है? तो क्रोमाइट, मैग्नीज ये सब लौह अयस्क के आसपास होता है। ओके, तो लौह अयस्क कहाँ सबसे ज़्यादा है? पश्चिम सिंहभूम में। तो मैग्नीज भी कहाँ होगा? पश्चिम सिंहभूम में। इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया। ओके, ये चीज़ है। नेक्स्ट, कैसीट्राइट अयस्क से किस खनिज का उत्पादन होता है? तो कैसीट्राइट ये अयस्क है, मिनरल कौन सा निकलता है इससे? मिनरल निकलता है इससे टीन, और झारखंड में सबसे ज़्यादा है हजारीबाग में। ओके, तो ये टीन के लिए है, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट, तांबा का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में? अच्छा, ये जो है टीन, याद रखिएगा 2021 से 22 में सबसे ज़्यादा छत्तीसगढ़ में प्रोड्यूस हुआ है, और पूरा का पूरा मतलब 100% पूरा जो है ये छत्तीसगढ़ में प्रोड्यूस हुआ है और कोई स्टेट इसमें शेयर नहीं रखता है। नेक्स्ट, तांबा का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो तांबा जो है सबसे ज़्यादा झारखंड के पूर्वी सिंहभूम में प्रोड्यूस होता है। ओके, और इसके लिए एक कंपनी भी स्टैब्लिश की गई है जिसका नाम है इंडियन कॉपर कॉम्प्लेक्स, जो कि एचसीएल के अंतर्गत काम करती है, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के अंतर्गत काम करती है। तो पूर्वी सिंहभूम में सबसे ज़्यादा कॉपर पाया जाता है। नेक्स्ट है, 2021 से 22 में देश के तांबा खनिज का कितना उत्पादन झारखंड में हुआ है? अब यहाँ पर पूछा जा रहा है उत्पादन के संदर्भ में। ओके, तो 2021 से 22 का जो डेटा है, ओके, देखिए 2021 से 22 बार बार क्यों बोला जा रहा है? अभी जो डेटा अवेलेबल है वो 2021 से 22 का ही है एनुअल रिपोर्ट में, जो इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस का डॉक्यूमेंट होता है। ओके, तो उसमें 2021 से 22 का ही डेटा अवेलेबल है। कुछ हद तक 2022 से 23 का भी डेटा अवेलेबल करवा दिया गया इकोनॉमिक सर्वे में, लेकिन ये दोनों आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो अगर यहाँ पर ईयर मेंशन नहीं भी करता है, यहाँ पर मैंने ये मेंशन किया इसलिए ताकि आपके दिमाग में रहे कि जो डेटा पढ़ना है वो 2021 से 22 का है। जब एग्जाम में आएगा तो कोई ज़रूरी नहीं है कि ये डेटा आपको दिया जाए। अब बस ये समझ लीजिएगा, जो लेटेस्ट डेटा है उसी के अकॉर्डिंग आंसर करना है। ओके, तो लेटेस्ट कौन सा है? 2021 से 22 एनुअल रिपोर्ट में लेटेस्ट यही डेटा है। ओके, तो यहाँ पर बोला जा रहा है तांबा खनिज का कितना उत्पादन हुआ है झारखंड में, सबसे ज़्यादा हुआ है मध्य प्रदेश में। ओके, उसके बाद राजस्थान में कितना हुआ है? मध्य प्रदेश में हुआ है 68%, राजस्थान में हुआ 31%। ये कितना हो गया, ऐड करेंगे इसको तो आठ और एक नौ, छः तीन नौ, नाइन्टी नाइन खत्म हो गया। कितना बच गया? ओके, बच गया एक परसेंट। तो ये किस में है? ये झारखंड में। झारखंड में एक परसेंट जो है प्रोड्यूस हुआ है। ओके, ये चीज़ हो गया ऑप्शन सी। लेकिन यही चीज़ देखें हम लोग अगर रिजर्व के लिए, तो झारखंड के 18.5% जो शेयर है कॉपर ओर के रिजर्व का वो कहाँ है? झारखंड में है। ओके, इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट, तांबा का कौन सा खान भारत संसाधन लिमिटेड के द्वारा संचालित किया जाता है? ये जो भारत संसाधन लिमिटेड है ये ऑस्ट्रेलिया की कंपनी है। ओके, और ये सुरदा माइंस है, सुरदा माइंस है। 2030 तक के लिए जो है लीज बढ़ा दिया गया है। ये कहाँ पर काम करती है? जो सुरदा माइंस है ये पूरी तरह से इसको दे दिया गया है। ओके, इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, बाकी मूसाबनी हो गया और ये चपरी हो गया, केंद्री हो गया, इन सभी क्षेत्रों में तांबा मिलता है। नेक्स्ट, झारखंड के किस क्षेत्र में बॉक्साइट का उत्पादन सर्वाधिक होता है? सबसे ज़्यादा बॉक्साइट जो है ये कहाँ मिलता है? देखिए बॉक्साइट के लिए हम लोगों ने क्या देखा कि झारखंड में इसका स्थान है सातवां, जब बात की जाए रिजर्व की। ओके, अब यहाँ पर बात हो रही है प्रोडक्शन की, तो प्रोडक्शन में नंबर एक पे कौन सा स्टेट था? उड़ीसा। नंबर दो पे कौन सा स्टेट था? गुजरात। नंबर तीन पे कौन सा स्टेट है? झारखंड। 8.04% बॉक्साइट जो है झारखंड में प्रोड्यूस हुआ था 2021 से 22 में। ओके, और अगर एरिया की बात की जाए तो जो पाट क्षेत्र है, ठीक है, पाट एरिया हो गया प्लस राजमहल, यहाँ पर सबसे ज़्यादा मिलता है। पाट एरिया और राजमहल इन दोनों क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा है। लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन में पूछ रहा है उत्पादन मिलता तो है पाट क्षेत्र राज, राजमहल दोनों क्षेत्र में मिलता है, उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है पाट क्षेत्र में। ओके, प्रोडक्शन कहाँ होता है? पाट क्षेत्र में होता है। और ये जो राजमहल है तो इसमें गोड्डा का कुछ एरिया आता है, साहेबगंज का कुछ एरिया आता है जहाँ पर इसके रिजर्व हैं, लेकिन उत्पादन नहीं होता है। उत्पादन कहाँ होता है? पाट क्षेत्र में होता है। ओके, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। और इसमें भी ध्यान देना है कि सबसे ज़्यादा पाट वाले क्षेत्र में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है लोहरदगा में। कहाँ पर? लोहरदगा में। जबकि सबसे ज़्यादा माइंस कहाँ है? गुमला में है। ओके, नेक्स्ट, वेनेडियम का उत्पादन सर्वाधिक किस जिले में होता है? वेनेडियम ये पश्चिम सिंहभूम में होता है और इसका इस्तेमाल स्टील इंडस्ट्री में किया जाता है। पश्चिम सिंहभूम इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, टंगस्टन का उत्पादन सर्वाधिक किस जिले में होता है? टंगस्टन जो है इसका जो है गलनांक बहुत ही ज़्यादा होता है, स्टील इंडस्ट्री में इसका यूज होता है ज़्यादातर, ठीक है, और हजारीबाग में सबसे ज़्यादा टंगस्टन पाया जाता है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, डोमचांच किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है?
डोमचांच है कहाँ? तो ये जो है कोडरमा में है। क्या हो गया पेन को? ये कहाँ है? कोडरमा में। और जैसे ही कोडरमा का नाम आएगा आपके ध्यान में क्या आएगा? अबरक। तो ये जो है अबरक के लिए फेमस है, माइका के लिए, ठीक है। अबरक के लिए तीन क्षेत्र जो हैं झारखंड के फेमस हैं, कोडरमा हो गया, उसके बाद गिरिडीह, ओके, और हजारीबाग। गिरिडीह का गांवा हो गया, कोडरमा का झुमरी तिलैया, डोमचांच, ये सभी फेमस हैं। रिजर्व में मैंने बताया था कि झारखंड में माइका का जो भंडार है वो कितना है? 1660 टन है। ओके, लगभग ये 16.6 लाख किलो होता है। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अबरक। नेक्स्ट, विंध्यन श्रेणी की चट्टानों में कौन सा खनिज पाया जाता है? ये नॉन मेटेलिक ही जो है मिलेगा यहाँ पर। इसमें इसका आंसर क्या हो जाएगा? विंध्यन श्रेणी की चट्टानों में ग्रेफाइट, ग्रेफाइट मिलता है, बिल्कुल मिलता है, ग्रेफाइट पाया जाता है। ओके, ये हो जाएगा, ग्रेफाइट हो गया, चूना पत्थर हो गया, डोलोमाइट हो गया, ये सब मिलता है। ओके, ग्रेफाइट के लिए याद रखिएगा नंबर एक है पलामू, सबसे ज़्यादा मिलता है पलामू में, और नंबर दो है गढ़वा, दूसरा स्थान आता है गढ़वा। ये ग्रेफाइट है क्या? इसको जो है काला सीसा भी कहते हैं और ये हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस मिनरल्स होता है। ओके, इसका answer option C. Next, JSMDC के द्वारा किस क्षेत्र में ग्रेफाइट के लिए परियोजना संचालित की जाती है? तो JSMDC Jharkhand state mineral development corporation limited के द्वारा अलग अलग मिनरल्स के लिए जो है परियोजनाएं चलाई गई हैं। उसमें से ग्रेफाइट के लिए एक परियोजना है पलामू के विश्रामपुर में, और इसका नाम ही है विश्रामपुर ग्रेफाइट परियोजना। कहाँ पर? मेदिनीनगर में। ओके, मेदिनीनगर में। तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट, झारखंड में चूना पत्थर सर्वाधिक किस जिले में पाया जाता है? तो यही वाला एरिया है, विंध्यन श्रेणी की चट्टानों वाला, ये यहाँ पर सबसे ज़्यादा लाइमस्टोन पाया जाता है। ओके, इसका इस्तेमाल कहाँ होता है? सीमेंट इंडस्ट्री में। ओके, और नंबर एक पे आता है पलामू, नंबर दो पे आता है गढ़वा। ठीक है, ये चीज़ हो गया। और 2021 से 22 का डेटा देखा जाए तो पूरे इंडिया के रिस्पेक्ट में झारखंड का जो परसेंटेज था प्रोडक्शन में वो मात्र एक परसेंट था। कितना था? एक परसेंट। हालांकि ये पाँच हज़ार चार सौ अंठानवे थाउजेंड जो है, सॉरी टन, टन आता है, five thousand four hundred ninety eight ton, five thousand four hundred ninety eight ton इतना जो है मिनरल लाइमस्टोन प्रोड्यूस हुआ था, लेकिन ये एक परसेंट है पूरे इंडिया का। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सबसे ज़्यादा है पलामू में। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा खनिज धारवाड़ की चट्टानों में नहीं पाया जाता है? धारवाड़ की चट्टान कहने का मतलब क्या हो गया? जो साउथ वाला क्षेत्र है, ये वाला है ना, ये क्या है? धारवाड़ की चट्टान यहीं पर है। ठीक है, मतलब कोल्हान का क्षेत्र में जो नहीं पाया जाएगा उसके बारे में बताना है।
लौह अयस्क तो पाया जाता है, पश्चिम सिंहभूम इसके लिए फेमस है। ओके, मैग्नीज भी जहाँ लौह अयस्क है वहाँ मैग्नीज मिलेगा, ये दोनों तो मिलता है। अब इसमें आपको डाउट हो सकता है एस्बेस्टस में और डोलोमाइट में। डोलोमाइट जो है ये और कुछ नहीं, ये चूना पत्थर का ही दूसरा फॉर्म है, चूना पत्थर का ही दूसरा फॉर्म है। ओके, एस्बेस्टस जो है पश्चिम सिंहभूम में मिलता है और आपने सुना भी होगा रोरो नदी प्रदूषित है इसी के कारण, एस्बेस्टस के कारण ही। ओके, तो जो नहीं पाया जाता वो हो जाएगा डोलोमाइट। सबसे ज़्यादा डोलोमाइट कहाँ मिलता है? पलामू में, ठीक चूना पत्थर की तरह। ओके, इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया। नेक्स्ट, बेंटोनाइट खनिज किस जिले में सर्वाधिक पाया जाता है? बेंटोनाइट आखिर है क्या? बेंटोनाइट इसको मुल्तानी मिट्टी भी कहते हैं। ओके, ज्वालामुखी के राख से जो है ये बनता है और सबसे ज़्यादा इंडिया में राजस्थान में ये प्रोड्यूस होता है। ठीक है, झारखंड में कहाँ है? झारखंड में साहेबगंज में, झारखंड में साहिबगंज में। ओके, पाकुड़ में भी है लेकिन थोड़ा सा है, तो नंबर एक साहिबगंज हो जाएगा, दूसरा स्थान हो जाएगा पाकुड़ का। जब दोनों रहे और किसी को चूज करना हो तो ऑफकोर्स इसमें आप चूज करेंगे साहिबगंज को। ठीक है, ये हो गया। इसका आंसर क्या होगा? Option C Sahibganj. Next, Tupudana में जेएसएमडीसी के द्वारा किस खनिज के लिए परियोजना संचालित की जाती है? तो अलग अलग जो परियोजना है उसमें से एक है ग्रेनाइट, ग्रेनाइट पॉलिशिंग इंडस्ट्री परियोजना। कहाँ है ये? रांची में, तुपुदाना में। ओके, तो ये है ग्रेनाइट के लिए। ये किसके लिए? ग्रेनाइट के लिए। ओके, यूरेनियम के उत्पादन में झारखंड का भारत में कौन सा स्थान? यूरेनियम जो है अभी फिलहाल झारखंड में ही प्रोड्यूस होता है और कहीं इसका प्रोडक्शन नहीं है। ओके, अब झारखंड की बात की जाए, झारखंड में सबसे ज़्यादा इसका उत्पादन कहाँ होता है? तो ये है पूर्वी सिंहभूम। ओके, पूर्वी सिंहभूम जो है यहाँ सर्वाधिक होता है। ओके, और पूर्वी सिंहभूम का जो जादूगोड़ा है ये इसके लिए फेमस है। पूर्वी सिंहभूम का जादूगोड़ा ये इसके लिए फेमस है। ठीक है, और इसी के लिए जो है UCIL क्या है? Uranium corporation India limited, corporation of India limited, इसकी स्थापना की गई थी 1967 में। कहाँ? इसका हेडक्वार्टर जादूगोड़ा बनाया गया था, जादूगोड़ा में है इसका हेडक्वार्टर। ठीक है, और झारखंड में अभी जो है 45,000 टन यूरेनियम रिजर्व है। इसका स्थान मतलब आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट, इनमें से यूरेनियम का कौन सा खान सरायकेला खरसावां में? हम लोगों ने देखा कि पूर्वी सिंहभूम में सबसे ज़्यादा है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि बाकी डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, कोल्हान के क्षेत्र में है। पूर्वी सिंहभूम हो गया, सरायकेला खरसावां है, थोड़ा सा पश्चिम सिंहभूम में भी है। ओके, तो ये जो है सरायकेला खरसावां वाला, यहाँ का एक माइंस है जिसको बोलते हैं मोहलूडी।
मोहलूडी, ये जो मोहलूडी है ये गम्हरिया प्रखंड में आता है और 2012 में इस माइंस की शुरुआत हुई है, मतलब इस्टेब्लिश किया गया है। ओके, ये हो गया। पश्चिम सिंहभूम मैंने बताया, पश्चिम सिंहभूम में ना के बराबर है, यही दोनों डिस्ट्रिक्ट मानकर चलिएगा। पश्चिम सिंहभूम छोड़ दीजिए, यही दोनों डिस्ट्रिक्ट। ओके, बहुत सारे माइंस हैं जैसे कि जादूगोड़ा हो गया। ओके, ये जो तुरामडी आप देख रहे हैं तो तुरामडी ये पूर्वी सिंहभूम में आता है, जादूगोड़ा ये पूर्वी सिंहभूम में है और यहीं पर जो है माइनिंग की शुरुआत हुई थी 67 में। इसके बाद मोहलूडी, ये इसका आंसर हो गया सरायकेला खरसावां के लिए। नरवा पहाड़ जो है रूस की मदद से इसको इस्टेब्लिश किया गया है उन्नीस सौ पंचानवे में। ओके, ये चीज़ हो गया। इन सभी का जादूगोड़ा हो गया, तुरामडी हो गया। ओके, तुरामडी नहीं, जादूगोड़ा और नारवा पहाड़। एक और आता है भटिन, भटिन पूर्वी सिंहभूम में। तो इन सभी का प्रोसेसिंग जो है वो होता है जादूगोड़ा में। ठीक है, बाकी तुरामडी, मोहलूडी और एक आता है बांदूरंग, तो इन सभी का जो प्रोसेसिंग है वो कहाँ होता है, वो तुरामडी में होता है। तो तुरामडी भी एक इंपॉर्टेंट प्लेस है। इसका answer option C. Next, Jharkhand industrial area development authority के औद्योगिक क्षेत्रों की संख्या कितनी है? ये क्या होता है, इसको जो है शॉर्ट शॉर्ट में जे आई ए डी ए बोलते हैं, जियाडा। ठीक है, तो वही है कि अलग अलग क्षेत्रों में जो है उद्योग को डेवलप करने के लिए सारा काम प्रोसेसिंग का हो गया है ना, ए टू जेड सारा करने के लिए जो है इसकी स्थापना की गई है। और इसकी स्थापना इस तरह से की गई है कि झारखंड के सभी झारखंड के सभी इंडस्ट्रीज में कवर हो जाए। जैसे कि टोटल चार हैं, कितने हैं टोटल? चार हैं। एक है Bokaro, Bokaro industrial area development authority. उसी तरह से रांची है, Ranchi industrial area development authority. फिर आदित्यपुर है, आदित्यपुर, और संथाल परगना, और संथाल परगना, ये चार हैं। इन्हीं चार से पूरा का पूरा उद्योग जो है कंट्रोल में हो जाता है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट, हजारीबाग के उद्योग इनमें से किस औद्योगिक क्षेत्र में शामिल हैं? अब ये जो चार इंडस्ट्रियल एरिया हैं तो झारखंड के सभी क्षेत्रों को ये कवर कर रहा है, तो ये पता होना चाहिए कौन कौन सा एरिया जो है किस इंडस्ट्रियल एरिया में आ रहा है, ये बताया गया था आपको। ठीक है, जैसे कि बोकारो है तो Bokaro industrial area development authority में कौन कौन सा क्षेत्र आता है? बोकारो जिला तो रहता ही है, बोकारो के अलावा धनबाद है, धनबाद भी इसी में कवर हो जाता है। उसके बाद गिरिडीह है। ये तीन डिस्ट्रिक्ट के उद्योग जो है इसमें आ जाते हैं। फिर रांची का जो क्षेत्र है इसमें दक्षिण छोटा नागपुर में, ओके, रांची हो गया, फिर गुमला है, ओके, लोहरदगा है, ये तीन हो गया दक्षिण छोटा नागपुर का। उसके बाद पलामू और गढ़वा, पलामू गढ़वा हो गया। फिर रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, ये तीन जो है इसके हैं, रांची के हैं। जरूरी नहीं कि हर जो है डिस्ट्रिक्ट के उद्योग को इंडस्ट्रियल एरिया से जो है कनेक्ट किया जाए, तो इतने क्षेत्र की इंडस्ट्री इसमें आ जाते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछ रहा था, हजारीबाग के लिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रांची हो जाएगा। बाकी भी देख लेते हैं। ये जो आप देख रहे हैं आदित्यपुर, तो ये जो एरिया है ये कोल्हान को कवर कर लेता है, मतलब पश्चिम सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और पूर्वी सिंहभूम। बच गया संथाल परगना, तो संथाल परगना के सभी क्षेत्र इसी में शामिल हो जाते हैं। देवघर, देवघर हो गया, जामताड़ा हो गया, दुमका, फिर जो है गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़ का क्षेत्र नहीं है, ये है। इसका आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट, स्फूर्ति के अनुसार झारखंड में कितने औद्योगिक क्लस्टर हैं? क्लस्टर क्या होता है कि सब कुछ सेम जो है इंडस्ट्रियल एरिया की तरह ही होता है, ठीक, मतलब ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा होगी, प्रोडक्शन के लिए हर चीज़ जो होना चाहिए, रॉ मटेरियल्स, उसकी भी सुविधा करवाई जाएगी, है ना। तो ये सब जो है क्लस्टर होता है। और ये स्फूर्ति जो है ये सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम है, इसी के तहत अलग अलग जो है झारखंड में क्लस्टर बनाए गए हैं एमएसएमई के तहत। ठीक, तो ये होता क्या है, ये scheme scheme of fund for regeneration regeneration of traditional traditional industries, okay. और पंद्रह क्लस्टर इसमें आते हैं। कितने? पंद्रह। आप अलग अलग जो है डेटा देखेंगे अलग अलग बुक में, लेकिन जब रेफरेंस देखा जाए स्फूर्ति का तो पंद्रह हो जाएगा। ओके, झारखंड में औद्योगिक पट्टी कितनी है? तो झारखंड में टोटल जो औद्योगिक पट्टी है वो चार है। कितना है? चार है। कौन कौन सा है? एक है अबरक, अबरक औद्योगिक पट्टी, फिर दामोदर, दामोदर घाटी औद्योगिक पट्टी, उसके बाद ऊपरी स्वर्णरेखा, ऊपरी स्वर्णरेखा औद्योगिक पट्टी, फिर निचली स्वर्णरेखा औद्योगिक पट्टी। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका answer. Next, Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई है? टिस्को जिसको बोलते हैं। ओके, तो ये जो टिस्को है इसकी स्थापना हुई थी 1907 में, 26 अगस्त 1907, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई है। ओके, दोराबजी टाटा के द्वारा ये स्टैब्लिश किया गया था।
और हालांकि संस्थापक माना जाता है जमशेद जी नौसरवानजी टाटा को, हालांकि उनकी डेथ डेथ जो है 1904 में ही हो गई है, लेकिन उन्हीं का ही आइडिया था इसके तहत इसको इस्टेब्लिश किया गया। ओके, वास्तविक संस्थापक कौन है? दोराबजी टाटा, और वैसे संस्थापक माना जाता है जमशेद जी नौसरवानजी टाटा को। ठीक है, 1911 में यहाँ पर लोहा का प्रोडक्शन स्टार्ट हो गया, 1912 में यहाँ पर स्टील का प्रोडक्शन स्टार्ट हो गया। कहाँ पर है ये अभी? जमशेदपुर में है, साक्षी में है। ओके, और यहाँ पर बोला जा रहा है कि इसकी स्थापना कब हुई है, तो 1907 इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट, टिस्को का नाम किस वर्ष बदलकर टाटा स्टील कर दिया गया? टाटा स्टील ही टिस्को है, लेकिन नाम जो चेंज हुआ है ये कब हुआ है? ये 2005 में हुआ। 2005 में इसका नाम टाटा स्टील कर दिया, option C. Bokaro steel plant की स्थापना कब हुई है? ये steel authority of India limited के अंतर्गत आता है, steel authority of India limited. और इसमें जो है बोकारो स्टील प्लांट, ठीक है, इसमें देखिए आपको याद रखना चाहिए कि पंचवर्षीय योजना, किस पंचवर्षीय योजना में इसकी स्थापना हुई है, ठीक है, किस किस पंचवर्षीय योजना में? तो तीसरी पंचवर्षीय योजना, तीसरी पंचवर्षीय योजना 1961 से 66 चलाया गया था और इसकी जो स्थापना हुई है 29 जनवरी 1964। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि इसका जो ये किस कैटेगरी में आता है, तीसरे पंचवर्षीय योजना में आता है। 64 हो जाएगा option C. Electro steel limited किस जिले में है? इलेक्ट्रो स्टील लिमिटेड जो है ये 2006 में स्टैब्लिश हुआ है और बोकारो में है। कहाँ? बोकारो में। बोकारो में सियालजोरी नाम का एक जगह है, वहीं पर है। और अभी जो है वेदांता कंपनी के द्वारा इसका अधिग्रहण कर लिया गया है, तो अब इसको वेदांता लिमिटेड बोला जाता है, इसी के अंतर्गत आ गया है। कहाँ है ये? बोकारो में है। SAIL refractory unit Ranchi road ये कहाँ है? तो सेल जो है रिफ्रैक्टरी इंडस्ट्री के कुछ ब्रांचेस हैं सेल के अंतर्गत, ठीक है। तो टोटल जो है, टोटल चार ही है। कितने हैं? टोटल चार है। सेल रिफ्रैक्टरी यूनिट, एक है भंडारी डी, भंडारी डी, दूसरा है रांची रोड, दूसरा है रांची रोड, ये सब मैंने अच्छे से पढ़ाया है आपको, ओके। एक है इफिको और चौथा है छत्तीसगढ़, ये जो है भिलाई बोलते हैं इसको, भिलाई, ये छत्तीसगढ़ में है। बाकी ये भंडारी डी कहाँ है? बोकारो में है, ओके, ये बोकारो हो गया। ये रामगढ़ में है, रांची रोड ये भी रामगढ़ में है, ओके। तो रांची रोड जो है ये रामगढ़ में, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद है नुवोको विस्तास कॉरपोरेशन लिमिटेड, ये किस जिले में है? तो पहले पता होना चाहिए कि इसका पुराना नाम क्या है, ऐसे जो है आपको आइडिया नहीं मिलेगा। तो ये जो है ये एक सीमेंट कंपनी है। क्या है? सीमेंट कंपनी है। आपने इसका पुराना नाम सुना होगा, तो जो है लाफार्ज के नाम से जाना जाता था, लाफार्ज। ओके, इसको लाफार्ज के नाम से जाना जाता था। ठीक है, अब क्या हो गया? नुवोको हो गया। तो ये झारखंड में कहाँ? झारखंड में जो है जमशेदपुर में है, मतलब पूर्वी सिंहभूम में है ये। इसके बाद हिंडाल्को कहाँ है? हिंडाल्को जो है एल्यूमिनियम के लिए ये कंपनी है, लेकिन ध्यान रखना है कि एल्यूमिनियम के लिए एल्यूमिना बनाती है, पूरी तरह से एल्यूमिनियम नहीं बनता है। ओके, एल्यूमिनियम एल्यूमिना बना के ये बागे अलग जगह में जो है ये प्रोसेस करवाता है, वहाँ से एल्यूमिनियम का प्रोडक्शन होता है। ठीक है, ये चीज़ हो गया। तो हिंडाल्को, इसका पहले नाम क्या हुआ करता था हिंडाल्को का? इंडाल्को। ओके, हिंडाल्को, हिंडाल्को। तो ये कहाँ पर है? ये मोरी में है, मोरी में है। ओके, ये कहाँ आता है? रांची में। किसके अंतर्गत है ये? आदित्य बिरला ग्रुप के अंतर्गत आता है। क्या आंसर हो जाएगा इसका? ऑप्शन ए रांची। कब स्टैब्लिश हुआ है ये? 1938 में स्टैब्लिश हुआ। ओके, 1938 में। इंडो असाई ग्लास फैक्ट्री ये किस जिले में है? रामगढ़ में ये है, लेकिन अभी वर्किंग कंडीशन में नहीं है। जापान की मदद से इसको स्टैब्लिश किया गया था 1964 में। बहुत ही बड़ा इंडस्ट्री है, ग्लास इंडस्ट्री है, लेकिन अभी वर्किंग कंडीशन में नहीं है। भरकुंडा में है। ये कहाँ है? भरकुंडा में। इसका answer option A. Next, Hindustan Urvarak एवं रसायन लिमिटेड किस जिले में? पहले एफ सी I L हुआ करता था, fertiliser corporation of India limited, Sindri Dhanbad में। इसी का नाम चेंज करके फिर ये बहुत सालों तक बंद रहा, दस बारह दस बीस सालों तक ये जो है बंद रहा। इसके बाद इसका जो है रिनोवेशन करवाया गया और H U R L Hindustan Urvarak एवं रसायन लिमिटेड की आ, के नाम से जो है इसको स्टेब्लिश किया गया। कहाँ है ये? धनबाद में, सिंदरी में है। ओके, उसके बाद है हेवी इंजीनियरिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष की गई? छोटे छोटे कंपनी को स्टैब्लिश करती है, इसलिए इसको बोलते हैं कारखानों का कारखाना। ओके, तो 1958 में इसका स्थापना हुआ है। ओके, तो पंचवर्षीय योजना बोला जाए तो दूसरी पंचवर्षीय योजना मतलब 56 से 61 जो चलाया गया था, लेकिन इसका जो प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ है ये तीसरे पंचवर्षीय योजना में, जो कि 61 से 66 के अंतर्गत आता है। ओके, तो ये चीज़ ध्यान रखना है, 1963 में इसका प्रोडक्शन हुआ है, 58 में स्टैब्लिश हुआ है ये। जपला सीमेंट फैक्ट्री जो है आ, इसकी स्थापना किस वर्ष की गई है? जपला सीमेंट फैक्ट्री की स्थापना ये कहाँ पर है? ये पलामू में है और झारखंड का पहला सीमेंट उद्योग यही है। 1921 में ये स्टैब्लिश हुआ था, लेकिन अब ये बंद है। 1992 से जो है अब ये बंद है। ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। और ये रहा लास्ट क्वेश्चन, कौन सा उद्योग बोकारो के गोमिया शहर में है? तो इंडियन एक्सप्लोजिव लिमिटेड। ये मोंगिया स्टील जो है गिरिडीह में है, ये गिरिडीह में है। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आसपास के जो माइंस हैं तो वहाँ पर जो एक्सप्लोजिव मटेरियल चाहिए होता है वो यही प्रोवाइड करता है, इंडियन एक्सप्लोजिव लिमिटेड, ठीक है। तो इसका आंसर ऑप्शन हो जाएगा। तो आज का चैप्टर खत्म हो गया है। इसके बाद ये पूरा का पूरा जो है पेज नंबर वन पे मुझे जाना है। देखिए ये आज कंप्लीट हो गया है। देखिए डे वन कंप्लीट हो गया, डे टू कंप्लीट हो गया। कल क्या, झारखंड के गर्म जल कुंड जलप्रपात, ये जितने टॉपिक हैं क्वेश्चंस इससे बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। इन सभी टॉपिक के कंसेप्चुअल क्लास अवेलेबल हैं, आप इसको जो है देखिएगा। और यही कारण है कि Lecture नंबर आपको बता दिया जाता है कि कहाँ से कितने लेक्चर्स पढ़ के आने हैं। अगर आप पेड क्लासेस से कनेक्टेड नहीं है कोई बात नहीं, आप जिन टीचर से पढ़ते हैं उनके नोट्स को रिवाइज़ कीजिए, बुक्स को रिवाइज़ कीजिए। लेकिन ये टॉपिक पढ़कर कम से कम एक दिन जो है जो क्वेश्चन करवाया जाता है इन क्वेश्चन को आप सॉल्व कीजिए। होगा ये कि डे वाइज जो टॉपिक दिया गया आप इसको रिवाइज भी करेंगे, क्वेश्चन देखेंगे तो पूरा जो है स्ट्राइक करेगा और ये एग्जाम तक आपका काम आएगा बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही अच्छा आप स्कोर करेंगे। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट Lecture में। Thank you for watching Jharkhand Pariksha. Bye.